भारतीय क्रिकेट टीम ने Asia Cup दो हज़ार तेईस का खिताब जीत लिया है। Final मुकाबले में टीम इंडिया ने श्रीलंका को ऐतिहासिक और ऐसी हार दी है जिसे श्रीलंकाई क्रिकेट फैंस कभी नहीं भूलेंगे। भारत की इस यादगार जीत के हीरो रहे मोहम्मद siraj, जिन्होंने अपनी तूफानी और खौफनाक गेंदबाजी से श्रीलंका की पारी के चौथे ओवर में ही भारत के जीत की कहानी लिख दी थी। siraj ने इस बड़े इवेंट में जो यादगार प्रदर्शन किया है उसे लंबे समय तक याद रखा जाएगा। ये बात भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान Rohit Sharma भी जानते हैं, तभी उन्होंने siraj को खास सम्मान दिया। दरअसल भारत की जीत के बाद जब ड्रेसिंग रूम से खिलाड़ी श्रीलंकाई खिलाड़ियों का अभिवादन करने के लिए फील्ड पर जा रहे थे, तो कप्तान ने अपने मैच के हीरो को सबसे आगे कर उन्हें उनके प्रदर्शन का इनाम दिया। दोस्तों, Rohit Sharma द्वारा siraj को दिए गए सम्मान के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।